दोस्तो मेरे एस्ट्रो महादेव कुम्भ चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तो हमेशा की तरह आज एक बार फिर हम आपको अपने इस वीडियो के जरिये आपको बेहत खास जानकारी देने जा रही हैं। दरसल आज इस वीडियो में हम बात करने जा रही हैं, रसोई घर की कुछ ऐसी वस्तों के बारे में जो भूल कर भी किसी को उधार में नहीं देनी चाहिए, मान्यताएं कहती हैं कि कोई कितना भी मांगे। अगर किसी व्यक्ति के रसोई घर की इन चीजों को उधार में दे दिया, तो वह व्यक्ति जीवन में पैसों की तंगी के साथ साथ समस्त कष्टों से घिर जाता है। वास्तुशास्त्रा के अनुसार रसोई में रखी कुछ चीजों को हमें दान करने से बचना चाहिए। रसोई की ये खास चीजें किसी दूसरे को देने से घर की बरकत खत्म होती है। दोस्तो वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के किचन में इस्तमाल होने वाली हर चीज घर के सभी सदस्यों पर प्रभाव डालती है। घर का रसोई सबसे महत्वपून भाग होता है। वास्तु-शास्त्र मानता है कि चक्ला-बेलन का इस्तिमाल करते समय कई बार हमसे छोटी-छोटी गलतियां हो जाती हैं, जिनकी तरफ हम ध्यान नहीं देते। यही गलतियां आगे चलकर वास्तु दोश का कारण बन सकती हैं। दोस्तों सभी की यही कामना होती है कि घर में हमेशा माता लक्षमी की कृपा बनी रहे। परिवार को आर्थिक तंगी का सामना न करना पड़े। इस संबंध में जोतिश शास्त्र में कुछ महत्वपून बातें कही गई हैं। जोतिश शास्त्र के अनुसार रसोई घर में रखी कुछ चीजें तकदीर बदल सकती हैं। इन चीजों को उधार देने से घर की समरिध्धी रुख सकती है। जोतिश में कुछ ऐसी बाते हैं। आमतोर पर कभी हमारे किचन में कुछ चीजें खत्म हो जाती हैं, ऐसे में हम बाजार जाने के बजाए उन चीजों को पडोसी से उधार लेते हैं, या कोई पडोसी आप से रसोई का कुछ सामान लेता है, जो की जोतिश की दृष्टी से गलत है, यदि आप किचन की चीजों क किसी को इस्तिमाल करने देते हैं, तो इससे घर की सुक्समरिधी पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, आए जानते हैं, प्रसोई की वो कौन सी चीजे हैं, जिन्हें दान देकर आप खुद मुश्किल में पड़ सकते हैं, दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, तो आए अब वीडियो शुरू करते हैं, हल्दी एंटी एलेर्जिक प्रापरटी की वजह से खाने में हल्दी का प्रयोग किया जाता है, वहीं जोतिश शास्त्र के नजरिय ये से देखा जाएं, तो हल्दी का संबंध ग्रहस्पती ग्रह से होता है, घर में हल्दी खत्म होने को गुरु दोश से जोड कर देखा जाता है, गुरु दोश लगने पर घर में धन की कमी होने लगती है, करियर के मोर्चे पर असफलता मिलने लगती है, रसोई की हल्दी ना तो किसी से उधार लेनी चाहिए और ना ही किसी को दान में देनी चाहिए, धार्मिक दृष्टिकों से हल्दी को शुब माना जाता है, हल्दी का इस्तमाल खाने पीने से लेकर पूजा-पाथ में भी किया जाता है, हल्दी का संबंध गुरु से होता है, कहा जाता है कि हल् हल्दी को भी पूरी तरह से खत्म ना होने दें। साथ ही हल्दी खत्म होने पर किसी से उधार भी नहीं लेनी चाहिए। चावल का संबंध शुक्र ग्रह से है। जोतिश शास्त्र में शुक्र ग्रह को एश्वर्य और भौतिक सुखों का कारक माना गया है। जोतिश वित का कहना है कि घर में चावल का खत्म होना शुक्र दोश को दर्शाता है। घर में शुक्र दोश लगने से पति-पत्नी के बीच जगडे शुरू हो जाते हैं। दाम पत्य जीवन में कडवाहट रहती है। इसलिए घर में चावल कभी खक्म नहीं होना चाहिए। चावल का दान करना तभी उचित है। जब आप के पास इसकी कमी ना होना नमक के बिना कोई भी खाना स्वाधीन लगता है। उसी तरह नमक की कमी रसोरी घर के लिए भी नक कारात मक्तालाती है। नमक की कमी से वास्तु दोश लगता है और घर पर आर्थिक संकट छा जाता है। इसलिए अपनी रसोई से पूरी तरह से नमक खत्म होने न दें। साथ ही नमक उधार भी नहीं लेनी चाहिए। बहुत जरूरी होने पर किसी से नमक मांगना पड़े तो उसे कुछ पैसे जरूर दें। रसोई में रखा नमक कभी खत्म नहीं होना चाहिए। नमक का डिब्बा खाली होने से पहले ही उसने पुन भरने का इंतजाम कर लें। जोतिश में नमक को राहु का पदार्थ माना गया है। रसोई में नमक खत्म होने से राहु की दृ कि आपके उपर पड़ती है। ये आपका जीवन मुश्किलों से भर सकता है। आप अचानक बहुत ज्यादा परेशान हो सकते हैं। नमक ना तो दान में देना चाहिए और ना ही ये कभी किसी से लेना चाहिए। सर्सों का तेल घर में रखा सर्सों का तेल शनीग्रह से ऐसा होने से आप शनी के प्रकोप का शिकार हो सकते हैं। इसके खत्म होने से पहले ही डिब्बे में तेल भरने का इंतजाम कर ले। सर्सों का तेल कभी भी मंगलवार और शनिवार को लेकर ना आएं और ना ही इस दिन इसे किसी को दान में देना चाहिए। दूध घर पर क अगर समय पर दूढ ना रहे तो इसे उनका अनादर समझा जाता है। महमानों का अनादर होने से वास्तु दोष लगता है। जोतिश शास्त्र के अनुसार दूढ का संबंध चंद्र ग्रह से है। इसलिए दूढ या दूढ से बनी चीजें उधार देना शुभ नहीं माना जाता है। रुमाल अपना ही सही है। अकसर देखने में आता है कि ध्यान दिये बिना लोग एक दूसरे का रुमाल भी प्रयोग करने लगते हैं। ऐसा करने से उन दोनों के बीच तनाफ पैदा हो सकता है। वहीं पैसों के नुकसान को भी झेलना पड़ सकता है। धन न दें उधार। अकसर देखने में आता है खास तोर पर महिलाओं के साथ कि वे अपनी पोशाक से मैच करते हुए कहने दूसरे के पहनने से परहेस नहीं करती, वास्तु में इसे अशुभ माना गया है। ऐसा करने से न सिर्फ आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है बलकि दूसरे ग्रहत्षा आपको भी प्रभावित कर सकती है। पेन न रखें किसी का। पेन एक ऐसी चीज है जिसे हम अकसर दूसरों से मांग कर प्रयोग करने लगते हैं और वापस करना भूल जाते हैं। वास्तु के मुताबिक अगर किसी दूसरे का पेन लेकर इस्टमाल करने के बाद न लोटाया जाये तो पैसों की तंगी का कारण बन सकता है। साथ ही इससे आपके मान सम्मान को भी ठेस पहुँच सकती है। भूल कर भी न पहने दूसरे का घड़ी हो सकते हैं। अस्फल। घड़ी के बारे में कहा जाता है कि यह पहनने वाले पर अच्छा और बुरा प्रभाव डालती है। दूसरों की घड़ी पहनने से उस व्यक्ति की एनरजी का असर हम पर भी पढ़ सकता है। यहां तक कि अस्पलता और दुरभाग्य का भी सामना करना पढ़ सकता है। दोस किसी चीज की बर्कत भी नहीं रहेगी। तो दोस्तों यह चोटी चोटी चीजएं अगर आप भी फालो करते हैं तो आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। तो दोस्तों आज इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करें और कमेंट में सच्चे दिल से एक बार हर हर महादेव जरूर लिखें.